हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज आप सभी को इंग्लिश के grammar का सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन कराने वाले हैं। ये जितने क्वेश्चन कराने वाले हैं आप सभी को हंड्रेड परसेंटेज की गारंटी देते हैं कि आप सभी के चार मार्च के अंग्रेजी के पेपर में यही सब प्रश्न आएगा। फ्रेंड्स, आज आप सभी को grammar के पोर्शन से आप सभी को इनडायरेक्ट, passive voice, इसके साथ में पंक्चुएशन से संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यही सभी क्वेश्चन आज आ, आज आप सभी को कराएंगे। ठीक है, यहाँ पे देखिए आप सभी को यहाँ से स्टार्ट करते हैं कि change the following sentences into indirect speech. आप सभी को यहाँ पे सेंटेंस दिया गया है, इसको indirect speech में चेंज करके बताते हैं कि किस तरह, किस प्रकार से आप indirect speech में चेंज करेंगे। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लें। इसी प्रकार के एकदम रोचक आपको वीडियो प्राप्त डेली बाय डेली होता रहेगा। ठीक है, देखिए यहाँ पे लिखा है कि he said to us why are you sitting idle. ये दिया है आपका डायरेक्ट में, इसका इनडायरेक्ट देखिए कैसे चेंज करेंगे, बहुत सिंपल सा होता है। देखिए पहले नंबर पे यहाँ पे लिखिएगा ही, ठीक है। अब देखिए सेड टू को, सेड टू के बाद आपका अस, यानी कि आपका सेड टू के बाद में, बाद में आपको कोई ऑब्जेक्ट होता है तो सेड टू को इसके देखिए यहाँ पे आपका क्वेश्चन मार्क से आपका वाक्य प्रारंभ होता है, तो सेड टू को हमेशा आस्क्ड में चेंज करते हैं। किसमें चेंज करेंगे? आस्क्ड में, और ये सेड टू हट जाएगा, यहाँ से लगाएंगे अस। अब देखिए यहाँ इन्वर्टेड कामा हटाने के लिए जब यहाँ पे क्वेश्चन मार्क जो शब्द रहेगा उसको यहाँ पे ज्यों का त्यों उतार लेंगे वाई। ठीक, अब यहाँ पे are you sitting idle लिखा है तो यहाँ पे ये सब्जेक्ट है तो इसको पहले लिख दीजिएगा यू। अब देखिए यहाँ पे आर जो होगा आपका वाज वेयर में चेंज हो जाता है, तो यू बहुवचन है तो बहुवचन के साथ में आपको क्या लगता है? वियर लगता है, तो you wear हो जाएगा, you wear. ठीक है, अब यहाँ पे सिटिंग लिखा है तो ये सिटिंग अपने स्थान पे ही रहेगा, सिटिंग रहेगा। यहाँ आइडल है तो आइडल रहेगा, और ये हो गया आपका आइडल। ठीक है, अब ये क्या हो गया आपका, यहाँ पे आइडल की स्पेलिंग सही कर लीजिएगा, ये I D L E है। ठीक है, आइडल। तो देखिए यहाँ पे ये आपका चेंज हो गया indirect speech में। ठीक है, और इसी प्रकार से एक बोर्ड के एग्जाम में इस प्रकार से क्वेश्चन मिलेगा, और इस तरह यदि आप लिखते हैं तो इस पर टोटल आपको दो नंबर तुरंत मिल जाता है। ठीक है, अब चलिए अगले क्वेश्चन को कराते हैं। आपको जितने भी indirect speech को indirect speech में चेंज करना बताएंगे, बस इतना आप सीख लीजिए, आपको दोबारा कहीं दूसरी की वीडियो देखने की आवश्यकता भी नहीं पड़ेगा।
देखिए अगला क्या है, Rekha said to me behave properly. अब यहाँ पे देखिए जब बिहेव रहता है, ठीक है, बिहेव रहता है और यहाँ पे सेड टू है तो देखिए किसमें चेंज होगा। यहाँ पे पहले नंबर आप लिखिएगा रेखा, रेखा। अब बिहेव के अकॉर्डिंग सेड टू को जो चेंज करेंगे एडवाइस में चेंज करेंगे। किसमें चेंज करेंगे? एडवाइस में, एडवाइस, एडवाइस सेड टू हटेगा, यहाँ पे मी लगेगा। फिर देखिए कामा इन्वर्टेड कामा हटाने के लिए अब टू लगता है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो रेखा एडवाइस टू मी और ये बिहेव है तो बिहेव इसी तरह रहेगा, बी है प्रॉपरली, प्रॉपरली, ये आपका indirect speech में चेंज हो गया, ठीक है। अब देखिए अगला है Mohan said to me comma inverted comma, यहाँ पे देखिए सहायक क्रिया है, यू रिटेन ए लेटर। अब देखिए जब सहायक क्रिया रहेगा तब कैसे आपको चेंज करना है। इसके पहले आपको जो पहला क्वेश्चन बताया था आपको क्वेश्चन मार्क जो शब्द था जैसे वाई था, अब वाई तो उसको कैसे चेंज करना था आपसे आपको सिखाएं। अब सहायक क्रिया जैसे रहेगा तो उसको कैसे चेंज करना है, तो यहाँ पे देखिए आप कैसे लिखेंगे, लिखेंगे मोहन। अब ये सेट टू चेंज किस में होगा, तो अब जब भी क्वेश्चन मार्क मतलब इस तरह सहायक क्रिया या क्वेश्चन मार्क से जैसे क्वेश्चन शब्द से स्टार्ट होता है तो हमेशा सेट टू को आस्क्ड में ही चेंज करेंगे। किसमें? आस्क्ड। सेट टू हटेगा, मी लग जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, जब ये आपका जो वाक्य रहता है इन्वर्टेड कामा के अंदर प्रश्नवाचक शब्द नहीं रहता, मतलब सहायक क्रिया से जब प्रारंभ हुआ रहता है तो इन्वर्टेड कामा हटाने के लिए यहाँ पे इफ लगता है। इस चीज़ को बस ध्यान देना है, इन्वर्टेड कामा हटाने के लिए यहाँ पे इफ लगेगा और इसके बाद तुरंत आपका सब्जेक्ट लगेगा, क्या लगेगा, यू हो जाएगा, ठीक है। अब यू के बाद आपको क्या लगाना है यहाँ पे देखिए हैव जो रहता है आपका चेंज हो जाता है हैड में, you had written, written a letter, letter, और क्वेश्चन मार्क यहाँ से हट जाएगा, यहाँ पे फुल स्टॉप हो जाएगा। Mohan asked me if you had written a letter, इस प्रकार से इसको चेंज करना था। अगला देखिए क्या है, देखिए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आपको डायरेक्ट से इनडायरेक्ट चेंज करने के बाद एक्टिव को पैसिव में चेंज करना भी आपको इसी वीडियो में बताएंगे। साथ में पंक्चुएशन से संबंधित जो क्वेश्चन आता है बोर्ड के एग्जाम में वो भी बताने वाले हैं ना, तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। Sheela said to him Himu can you do something for me, for me. अब देखिए यहाँ पे ये सहायक क्रिया से स्टार्ट हो रहा है, जब भी ये सहायक क्रिया से स्टार्ट होगा तो क्या करना है आपको, लिखिएगा शीला, यहाँ पे शीला हो जाएगा। सेड टू को किसमें चेंज करेंगे, आस्क्ड में, ए एस के ए डी, ठीक है। जब भी प्रश्नवाचक शब्द रहे या सहायक क्रिया से रहेगा तो आपको आस्क्ड में चेंज करना है। फिर यहाँ पे लिखिएगा हेमू, हेमू इन्वर्टेड कॉमा हटाने के लिए अभी बता दें, सहायक क्रिया से जब स्टार्ट होगा वाक्य तो इन्वर्टेड कॉमा हटाने के लिए क्या लगाना आपको, इफ लगाना है। यहाँ पे क्या हो जाएगा, यू कैन को किसमें चेंज करना है, कुड में हो जाएगा, कुड। और जिस तरह ये वाक्य लिखा है इसी तरह उतारेंगे, यहाँ पे लिखिएगा do something, something, फार है तो यहाँ पे फार लिखिएगा। और देखिए मी जो होता है आपका सब्जेक्ट के अनुसार चेंज होता है, तो शीला लिखा है तो मी किसमें चेंज हो जाएगा, हर में चेंज हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे हो जाएगा आपका फुल स्टॉप, ठीक है। अब चलिए देखते हैं अगला, यहाँ पे ध्यान दीजिए पांचवा नंबर का कि Kanak said to him will the teacher not teach us today, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए कनक लिखा है, मतलब कि ये भी आपका सहायक क्रिया से स्टार्ट हो रहा है। यहाँ पे लिखिएगा कनक, ये किसमें आस्क्ड में चेंज हो जाएगा, आस्क्ड हिम, इन्वर्टेड कॉमा हटेगा तो इफ लगेगा, और यहाँ पे द टीचर पहले लगेगा, द टीचर, द टीचर। अब देखिए विल है तो किसमें चेंज होगा, विल को वुड में चेंज किया जाता है, यदि सेल रहता तो शुड में चेंज हो जाता तो विल है तो किसमें चेंज हो जाएगा आपका, वुड में। वुड नॉट है तो यहाँ पे नॉट रहेगा, टीच है तो टीच ही रहेगा, इसमें कोई किसी प्रकार के चेंजिंग आपको करना नहीं है। अस, अब देखिए यहाँ पे क्या आ गया आपका, अस आ गया ना। देखिए आप इसको अस को किसके कनक के अनुसार चेंज कर दीजिए तो क्या लगे, लगेगा यहाँ पे, कनक के अनुसार चेंज करेंगे टीच लगा, यहाँ पे हो जाएगा आपका हिम। और टुडे का क्या होता है, डेट डे होता है, डेट डे, ठीक है। और यहाँ पे हो जाएगा आपका फुल स्टॉप, ठीक है। अगला देखिए छठा नंबर का, he said to me please help me. देखिए जब प्लीज से आपका इन्वर्टेड कॉमा के अंदर का वाक्य प्लीज से स्टार्ट हो तो देखिए इसका मतलब यहाँ पे अब कैसे चेंज होगा, ही सेड टू को चेंज कर दीजिए अगर रिक्वेस्टेड में, ठीक है, Q U E S T E D, requested me है तो मी ही रहेगा। अब देखिए यहाँ पे क्या करना, करना रहता है, जब ये प्लीज है तो यहाँ पे इन्वर्टेड कॉमा हटाने के लिए टूस लगाएंगे और प्लीज को हटा देंगे और हेल्प हो जाएगा यहाँ पे, हेल्प, और ये मी है, जब ये इन्वर्टेड कामा के अंदर मी है तो किसके अनुसार, ही के अनुसार चेंज होगा, तो, अ, कैसे ही का क्या हो जाएगा चेंज, अ, मैं ही के अनुसार चेंज होगा, मी का तो हिम हो जाता है, क्या होता है हिम हो जाता है, यहाँ full stop. He requested me to help him हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए एक और बता देते हैं, फिर इसके बाद आपको एक्टिव को पैसिव में चेंज करना बताएंगे आपको। He said I shall do my best tomorrow, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, सिर्फ सेड है, अभी तक जितना आप लोगों ने चेंज किया सेड टू था, जब सेड, सेड टू था तो उसको दूसरे में चेंज कर रहे थे, लेकिन जब सेड रहेगा ना तो ये चेंज नहीं होता, ये जैसे के तैसे इसी तरह यहाँ पे सेड रहेगा तो सेड रहेगा, ठीक है। इसमें किसी प्रकार का आपको चेंजिंग नहीं करना है। यहाँ पे लिखिएगा ही सेड सेड। अब देखिए एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, अभी तक जैसे प्लीज आता था या सहायक क्रिया से इन्वर्टेड कामा के अंदर वाले वाक्य स्टार्ट होता था, या कोई आपका प्रश्नवाचक शब्द से स्टार्ट हो रहा था, लेकिन यहाँ पे देखिए न सहायक क्रिया है न प्रश्नवाचक शब्द है। जब ये चीज़ नहीं रहेगा तो इन्वर्टेड कामा हटाने के लिए यहाँ डेट का प्रयोग करेंगे, ठीक है। यहाँ पे डेट का, इस चीज़ का ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे किसका प्रयोग करेंगे, डेट का। और यहाँ पे ध्यान दीजिए कि जब यहाँ पे आपका आई है, आई किसके अनुसार चेंज होगा, ये आपके ही के अनुसार चेंज होगा, तो यहाँ आई का चेंज होगा ही के अनुसार, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ही हो जाएगा। और यहाँ पे क्या है, सैल, सैल है तो सैल के हिसाब से, अब ही के हिसाब से यहाँ पे क्या होना चाहिए, वी, वी के चेंज होगा तो किसमें होगा, वुड में हो जाएगा, ठीक है। W O U L D, would do. अब देखिए माई है तो माई किसके अनुसार चेंज होगा, ही के अनुसार, तो यहाँ पे हो जाएगा माई के हिसाब से हीज हो जाएगा बेस्ट। अब टुमारो देखिए किसमें चेंज होता है, टुमारो होता है द नेक्स्ट ना, ये देख टुमारो को चलिए यहाँ पे चेंज करते हैं द नेक्स्ट डे, क्या होता है द नेक्स्ट डे या फुल स्टॉप। टुमारो को चेंज होता है द नेक्स्ट डे, ठीक है। और यहीं पे यदि रहता यस्टरडे तो होता द प्रीवियस डे, ठीक है, यस्टरडे रहता तो हो जाता यहाँ पे द प्रीवियस डे। जितने भी ये सात क्वेश्चन मतलब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताए, इन क्वेश्चनों को आप देख लीजिए। इससे बाहर आपका एक्टिव से पैसिव में चेंज करना इस क्वेश्चन से बाहर नहीं जाएगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन को बताते हैं। देखिए अगला आपसे ये भी आपके बोर्ड के एग्जाम में दो नंबर का आता है। Change the following into passive voice लिखना होता है, मतलब एक्टिव में दिया रहता है इसको पैसिव में चेंज करना रहता है, ये दो नंबर का रहता है। आपको जितने भी इंपॉर्टेंट है वही क्वेश्चन आपको इससे कराएंगे, बस इसको एक बार आप ध्यान से देख लीजिए, ठीक है। देखिए आपके सामने अगला क्वेश्चन है कि हु टीचेज यू इंग्लिश, इसको किस में चेंज करना है, passive voice में चेंज करना है। देखिए कैसे चेंज करेंगे, पहले नंबर तो ध्यान दीजिएगा, जब भी आपका हु से वाक्य प्रारंभ हो रहा होगा और उसे passive voice में चेंज करना होगा तो हु कदम रट लीजिए कि आपको क्या करना है, बाई होम में चेंज करना होता है। किस में चेंज करेंगे, बाई होम। फिर इसके बाद आप क्या करते हैं, बाई होम चेंज कर दिए। फिर इसके बाद देखिए जब ये टीचर्स प्रेजेंट इंडिफिनिट में है तो आपको इसमें चेंज कर, जब passive voice में चेंज करते हैं तो इज एम आर का प्रयोग करते हैं। यहाँ पे यू आप क्या कीजिए कि एक सब्जेक्ट के रूप में यहाँ पे लेंगे तो यहाँ पे इसके हिसाब से क्या लगेगा, आपका आर हो जाएगा और यहाँ पे यू हो जाएगा। और हमेशा एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, जब passive voice में चेंज करते हैं तो हमेशा जो वर्ब होता है वर्ब का हमेशा थर्ड फॉर्म ही लगाते हैं, हमेशा वर्ब का थर्ड फॉर्म ही लगाते हैं। इस चीज़ को आप ध्यान दीजिएगा। टीच का थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगा, टाट हो जाएगा, T A U G H T हो जाएगा टाट। फिर इसके बाद आप लगा दीजिएगा इंग्लिश, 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 ठीक है, फुल स्टॉप कर दीजिएगा। देखिए जब भी हु से आपका प्रारंभ होगा तो आपको बाई होम लगाना है। जैसे चेंज किए हैं इसको देख लीजिए, और इसी प्रकार से आपको बोर्ड के एग्जाम में क्वेश्चन यदि मिलता है तो आप इस तरह हल कीजिएगा। अब देखिए अगला आपका है कि Sheila is writing an application for leave, ठीक है। अब देखिए इसको चेंज करना है तो आप कैसे चेंज करेंगे passive voice में, तो यहाँ पे आप क्या कीजिएगा कि यहाँ पे लिखा है आपका कि ये देखिए राइटिंग के बाद आपका जो ये शब्द रहेगा ये ऑब्जेक्ट रहेगा। ये ऑब्जेक्ट को क्या कीजिएगा, पहले आप लेके आइएगा, मतलब इसको ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बना दीजिएगा, यानी यहाँ पे लेके आएंगे एन एप्लीकेशन, एप्लीकेशन, एप्लीकेशन हो जाएगा एन एप्लीकेशन। अब ये जब राइटिंग रहेगा ना तो आपको क्या करना है, देखिए एन एप्लीकेशन तो एक वचन, एक वचन के साथ में आपका इज ही लगेगा। जब यहाँ पे राइटिंग होगा तो यहाँ पे बीइंग लगाइए, क्या लगाइएगा, बीइंग। जब I N G जुड़ा रहेगा ना तो उसके साथ में आप बीइंग लगाइएगा, तो हो गया एन एप्लीकेशन इज बीइंग, ठीक है। अब वर्ब का हमेशा आपको थर्ड फॉर्म ही लगाना है, ये ध्यान दीजिएगा। तो राइटिंग का थर्ड फॉर्म, राइट, राइट का थर्ड फॉर्म क्या होता है, रिटेन हो जाता है, तो रिटेन लगाइए, W R I double T E N, being written, ठीक है। फिर इसके बाद देखिए यहाँ शब्द बचा है फॉर लीव, तो पहले फॉर लीव लिख दीजिएगा, फॉर लीव। अब देखिए यहाँ पे जो आपका सब्जेक्ट रहेगा उसको ऑब्जेक्ट करेंगे, लेकिन ऑब्जेक्ट जो करेंगे तो ठीक है, लेकिन इसको क्या कीजिएगा, बाई लगाइएगा पहले, ठीक है, बाई। देखिए इस तरह बाई लगाइएगा, बाई लगाने के बाद जो यहाँ पे लिखा रहेगा उसको लिख दीजिए बाई। चलिए यहाँ पे लिख देते हैं शीला, शीला। तो इस प्रकार से इसको आप क्या करेंगे, passive voice में चेंज करेंगे, ठीक है। यहाँ पे आपको कुछ ऐसे सेंटेंस करा देते हैं कि जो सेम टू सेम यही आपको डायरेक्ट बोर्ड के एग्जाम में सेंटेंस देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। तो आपका एक भी क्वेश्चन छूटना नहीं चाहिए। I bought a dictionary yesterday. अब देखिए इसका आपको बनाना है passive voice, तो देखिए कैसे बनाएंगे इसे। पहले देखिए आप पकड़िए, देखिए ये वर्ब, वर्ब के बाद अगला शब्द जो आएगा ये आपका ऑब्जेक्ट रहता है, इसको क्या करेंगे, सब्जेक्ट बनाएंगे, यानी पहले इसको लिखेंगे, लिखेंगे यहाँ पे ए डिक्शनरी, डिक्शनरी, ठीक है, ये बन गया। अब यहाँ पे देखिए क्या लिखा है आपका, बाट लिखा है, यानी कि ये प्रेजेंट क्या लिखा है कि पास्ट इंडिफिनिट टेंस में है। तो पास्ट इंडिफिनिट टेंस में जब सेकेंड फॉर्म रहेगा तो यहाँ पे क्या लगाइएगा, एक डिक्शनरी एक वचन है तो यहाँ पे लगाइएगा वाज, वाज के बाद वर्ब लगाइएगा, इसका थर्ड फॉर्म लगाइएगा तो थर्ड फॉर्म ही इसका क्या हो जाएगा, बाट ही होगा, तो B O U G H T होता है बाट ना, तो ए डिक्शनरी वाज बाट हो जाएगा। फिर इसके बाद आप क्या लगाइएगा, यस्टरडे लगा दीजिएगा, ठीक है, यस्टरडे, यस्टरडे, यस्टरडे। फिर इसके बाद देखिए अब शब्द सिर्फ यही बच रहा है, यहाँ सब्जेक्ट जो है तो पहले बाई लगाइएगा, बाई लगाने के बाद देखिए मी को किस में चेंज करेंगे, ऑब्जेक्ट में चेंज करेंगे, यानी कर्म में, तो आई का क्या हो जाएगा, मी में चेंज हो जाएगा, आई का मी में चेंज होगा। तो a dictionary was bought yesterday by me, इस प्रकार से आपको चेंज करना है इसका। अब यहाँ पे देखिए चौथा नंबर का the mouse ate the corn, अब इसको चेंज करना कैसे चेंज करेंगे, तो पहले आप क्या कीजिएगा कि एट द कॉर्न है तो पहले इसको ये देखिए आपका वर्ब के बाद दिया है तो ये आपका क्या है, ऑब्जेक्ट है, तो इसको सब्जेक्ट बनाइएगा, द कॉर्न लिखिएगा। अब देखिए ये सेकंड फॉर्म है, इसके साथ में क्या लगाएंगे, वाज, फिर इटेन हो जाएगा, थर्ड फॉर्म इसका लगाएंगे इटेन बाई, ये सिर्फ बच रहा है तो इसको लास्ट में बाई के साथ में द माउस, माउस, ठीक है, the corn was eaten by the mouse हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए आपके सामने अगला है, इसको भी चेंज करके बताते हैं आपको कि passive voice में कैसे चेंज होगा। People always admire freedom fighters, ठीक है। अब देखिए इसको जब बदलना है आपको किसमें, तो देखिए people always admire freedom fighter, तो देखिए ये लास्ट में जो ये आ रहा है फ्रीडम फाइटर, इसको ऑब्जेक्ट जो ऑब्जेक्ट है तो इसको सब्जेक्ट बनाइएगा, तो इसको पहले लिखिएगा, यहाँ पे लिखिएगा freedom, freedom fighter, F I G H T E R S, freedom fighters लगाइएगा। फिर देखिए एडमायर है तो इसके साथ में इज एम आर लगेगा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखिए फ्रीडम फाइटर्स बहुवचन में है तो यहाँ पे लगाइएगा आर, ठीक है। फिर इसके बाद आप ऑलवेज लगाइएगा, ऑलवेज, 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 और इसका क्या लगा दीजिएगा, थर्ड फॉर्म। एडमायर का क्या हो जाएगा, एडमायर्ड हो जाएगा थर्ड फॉर्म इसका, इसलिए वर्ब का हमेशा थर्ड फॉर्म लगाना है आपको, एडमायर्ड बाई। अब देखिए जब एक शब्द बचेगा तो यहाँ पर लगाइएगा बाई, और पीपुल का पीपुल ही हो जाएगा तो बाई पीपुल, people, full stop कर दीजिएगा, ये बन गया आपका, ठीक है। अब देखिए अगला है छठा नंबर का, देखिए फिर आपसे स्टार्ट हो रहा है हु रोट द एप्लीकेशन. जब भी हु से स्टार्ट होगा तो किसमें चेंज करना है, सबसे पहले इसको बाई होम कीजिएगा। क्या करना है इसको, बाई होम, ठीक है, ये बाई होम में चेंज करेंगे सबसे पहले इसे। फिर इसके बाद आप क्या करेंगे, बाई होम में चेंज करने के बाद आप इसको क्या कीजिएगा, इसको पहले लिखिएगा बाई होम द एप्लीकेशन लिखिएगा द, ठीक है, यहाँ पे लिखिएगा द एप्लीकेशन, एक वचन है तो इज लगाइएगा, और रोड को थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगा, रिटेन हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से भी ये होता है। इसके अलावा देखिए आपको एक ऊपर बताए थे, इस तरह देख लीजिए, यहाँ पे पहले बाई होम आर लगाए ना, तो पहले आप आर लगा के आप यहाँ पे ये लगा सकते हैं, ठीक है। इसमें कंफ्यूजन मत पड़े रहेगा, पहले आर लगाए फिर यहाँ पे ये क्या लगाए, ठीक है, इसमें कंफ्यूजन मत, दोनों तरीका से इसको बनाया जा सकता है। तो by whom the application is written, ठीक है। अगला देखिए कि we help them in every way. अब देखिए इसका बनाना है आपको तो कैसे बनाएंगे, ठीक है, passive voice. तो देखिए यहाँ पे है कि वी हेल्प देम, तो पहले देखिए ये आपका ऑब्जेक्ट है, इसको सब्जेक्ट बनाएंगे तो देम का क्या हो जाता है, सब्जेक्ट दे हो जाएगा, दे हो जाएगा। फिर हेल्प है तो देखिए दे के साथ आपका बहुवचन है तो इसके साथ में क्या लगेगा, आपका आर लगेगा। इसके बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म हेल्प का क्या हो जाएगा, हेल्प्ड हो जाएगा, हेल्प्ड। अब इसके बाद क्या लगाइएगा, in every day, in every जो ये बचा रहेगा शेष लिख दीजिए, एवरी वे है ना तो एवरी वे लगाइएगा, एवरी वे बाई। अब जो यहाँ पे रहेगा वी का क्या हो जाएगा, अस हो जाएगा, तो वी अस, तो they are helped in every way by us. तो इस प्रकार से आपको चेंज करना था एक्टिव से पैसिव में। तो आपको जितने भी इंपॉर्टेंट थे वो, वो क्वेश्चन आपको कराए हैं, ठीक है। देखिए आपको पंक्चुएशन से संबंधित, अ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता देते हैं, ये भी आपके बोर्ड के एग्जाम में दो नंबर का आता है। यहाँ पे आपको चार क्वेश्चन बताएंगे, बस इतना ही पढ़ लीजिए। पंक्चुएशन से जब भी जितने भी क्वेश्चन बनते हैं बस चार क्वेश्चन के बाहर आपका क्वेश्चन नहीं बनता है, ठीक है। देखिए यहाँ पे समझा देते हैं आपको, बस समझते रहिए। देखिए पंक्चुएशन का मतलब क्या होता है, कामा इन्वर्टेड कामा लगाना होता है, कहाँ पे कैपिटल लेटर रहेगा कहाँ पे स्मॉल लेटर रहेगा, इस चीज़ को ध्यान दिया जाता है, बस वही होता है पंक्चुएशन। देखिए यहाँ पे पहले एक बार सेंटेंस को पूरा पकड़, पढ़ लीजिएगा। Rekha said to her friend why did you not come to college yesterday. देखिए जब भी आपको सेंटेंस में आपको इस प्रकार सेड टू मिले तो समझ लीजिएगा कि वहाँ पे कामा इन्वर्टेड कामा जरूर लगेगा।
देखिए जब भी नाम रहता है, नाम का पहला लेटर कैपिटल में रहता है तो रेखा, ठीक है, यही सब ध्यान देना है ना। पंक्चुएशन का मतलब होता है कहाँ पे कैपिटल लेटर रहेगा, कहाँ पे स्मॉल रहेगा, कहाँ पे क्वेश्चन मार्क, कहाँ पे कामा, कहाँ पे इन्वर्टेड कामा, यही पंक्चुएशन का खासियत होता है। बहुत सिंपल सा होता है। देखिए इसका पहला लेटर कैपिटल में रहेगा रेखा, लिखेंगे रेखा। सेड टू है तो सेड टू लगाइएगा, सेड टू। हर है तो हर लगा दीजिएगा, ठीक है। और देखिए इसके तुरंत बाद में आपको क्या होता है, कामा इन्वर्टेड कामा होता है। फिर जैसे कि जैसे फ्रेंड है तो फ्रेंड लगाइएगा, F R I E N D friend, ठीक है। देखिए यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, लगाइएगा। यहाँ पे हर फ्रेंड पूरा होगा, यहाँ पे नहीं लगेगा कामा, ये हर फ्रेंड इस तरह होगा, यहाँ पे लगेगा कामा इन्वर्टेड कामा। इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा ना, हर फ्रेंड पूरा हो जाएगा। अब यहाँ से लगेगा कामा लगेगा, फिर इन्वर्टेड कामा। यहाँ वाई है तो पहला लेटर कैपिटल में रहेगा इसके अंदर, फिर इसके बाद वाई हो जाएगा। फिर यहाँ पे डिड यू नॉट है तो नॉट लगेगा, कम है तो कम, टू कॉलेज यस्टरडे, यस्टरडे। और देखिए जब यहाँ से सहायक क्वेश्चन प्रश्नवाचक शब्द से स्टार्ट हो रहा है तो यहाँ पे आपका क्वेश्चन मार्क रहेगा और इन्वर्टेड कामा बंद हो जाएगा। तो ये चीज़ ध्यान देना है ना थोड़ा सा, यहाँ पे इस चीज़ को ध्यान देने के कामा इन्वर्टेड कामा कब लगेगा, इसका पहचान कैसे पहचान करेंगे, इन्वर्टेड कामा लगाना है आपको। यहाँ पे सेड टू लिखा रहेगा तो समझ लीजिएगा कि आपको कामा इन्वर्टेड कामा लगाना है। चलिए एक क्वेश्चन करके और बताते हैं। जैसे देखिए यहाँ पे कि are you coming to school with your brother said, ठीक है, यहाँ पे ब्रदर सेड और यहाँ पे टू रहना चाहिए ना, सेड टू महेश, ठीक है, ठीक है, यहाँ पे टू नहीं रहेगा, ये सही है, मतलब जैसे लिखा था सही था। अब देखिए are you coming to school with your brother, ठीक है, सेड महेश है, ठीक है। अब देखिए इसको कैसे आप पहचान कर, जब भी सेड आपको मिल जाए तो समझ लीजिए कि इन्वर्टेड कामा जरूर लगेगा। तो यहाँ पे इन्वर्टेड कामा कैसे लगाएंगे, तो पहले देखिए आपका आर है तो यहाँ पे पहले आप कैसे लगाएंगे, इन्वर्टेड कामा पहले लगेगा, आर है तो पहले लेटर कैपिटल आर हो जाएगा, you coming to school with your brother, brother. अब यहाँ पे देखिए सहायक क्रिया से है स्टार्ट, तो यहाँ पे क्या लगेगा, क्वेश्चन मार्क लगाइएगा, इन्वर्टेड कामा बंद कर दीजिएगा। सेड महेश लिखा है तो यहाँ पे देखिए इसके आगे लिखिएगा ना, इसके आगे लिख दीजिए सेड महेश, और यहाँ फुल स्टॉप कर दीजिएगा। ये आपका वाक्य बनके तैयार हो गया। तो इस प्रकार से आपको चेंज करना रहता है, ये दो नंबर का रहता है, ठीक है। आइए कुछ और प्रश्न बता देते हैं। देखिए अगला एक, why did Mohan go to Delhi on Sunday morning. इसमें देखिए इस वाले वाक्य में कहीं पे भी आपको सेड या सेड टू नहीं दिया है, तो इसका मतलब हुआ कि यहाँ पे कामा इन्वर्टेड कामा आपका नहीं लगेगा। इसमें ध्यान क्या देना है कि कैपिटल लेटर कहाँ पे रहेगा, क्वेश्चन मार्क रहेगा या नहीं रहेगा, बस इतना ही चीज़ ध्यान देना है। देखिए डब्ल्यू एच वाई तो पहले लेटर हमेशा कैपिटल में रहता है, तो कैपिटल एच मतलब इस तरह वाई लिखिएगा। फिर इसके बाद डिड, देखिए मोहन जब भी किसी का नाम होगा तो उसका पहला लेटर हमेशा कैपिटल में रहता है, तो लिखिएगा मोहन, मोहन गो टू दिल्ली। देखिए ये भी नाम है, यहाँ दिल्ली को क्या पहले लेटर क्या कैपिटल डी में रहेगा, दिल्ली ऑन। संडे का पहला लेटर किस में रहेगा, कैपिटल में। संडे मॉर्निंग है तो मॉर्निंग लिख दीजिए, और यहाँ पे लगाइए क्वेश्चन मार्क। क्यों लगेगा कि सहायक मतलब जो प्रश्नवाचक शब्द वाक्य के प्रारंभ में, इसलिए लास्ट में आपका क्वेश्चन मार्क लगेगा। यहाँ पे कामा इन्वर्टेड कामा इसलिए नहीं लगा कि इसमें आपका कहीं सेड या सेड टू नहीं दिया था, इसलिए यहाँ पे नहीं लगेगा, ठीक है। देखिए इसी प्रकार से एक और वाक्य बता देते हैं जिससे कंफ्यूजन जो होगा आपका दूर हो जाएगा। जैसे how does this machine work, ask the boy, ठीक है। इस प्रकार से जब वाक्य मिलेगा तो कैसे आपको करना है, सिंपल सा ये भी होता है आपका। आप ऐसा कीजिए कि पहला लेटर हमेशा कैपिटल में लिखिएगा, तो how does this machine, ठीक है, वर्क। देखिए यहाँ तक एक वाक्य कंप्लीट होता तो यहाँ पे लगाइए क्वेश्चन मार्क, क्योंकि हाउ से प्रारंभ हुआ है तो यहाँ पे क्वेश्चन मार्क। इसके बाद आस्क्ड रहेगा आपका, asked the, asked the boy, full stop, ठीक है। तो इस प्रकार से इसका क्या करना था, जितने जितने प्रकार से आपके पंक्चुएशन संबंधित क्वेश्चन बन सकते थे वो सभी आपको बता दिए। बस इतना आप देख लेंगे तो पंक्चुएशन संबंधित जो क्वेश्चन दो नंबर का आता है आपका एकदम करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।